आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं प्राइम उत्तर प्रदेश की। सुभाषपा राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर को वॉइस सिक्योरिटी दी गई है। वहीं इस राष्ट्रपति चुनाव में एन डी ए के उम्मीदवार को समर्थन देने के लिए तोहफे के तौर पर इसे देखा जा रहा है। साथ ही हाल ही के दिनों में ओम प्रकाश राजभर समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पर लगातार तंज कस रहे हैं। वहीं सत्ता के गलियारों में चर्चाएं भी शुरू हो गई हैं कि दो हज़ार चौबीस में क्या ओम प्रकाश राजभर भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर लोकसभा चुनाव लड़ेंगे।
उत्तर प्रदेश में ये पहले से प्रक्रिया चल रही थी कि कई घटनाएं माननीय ओम प्रकाश राजभर जी के साथ हो गई थी। गाजीपुर में घटना घटी, आजमगढ़ में घटी, बनारस में घटी, लखनऊ में घटी, नौ एफ I R दर्ज कराई गई, जिसमें कि हमने गृह मंत्रालय को सूचना भी दिया था। गृह मंत्रालय ने गृह मंत्रालय ही नहीं, हमने माननीय मुख्यमंत्री जी को भी दिया था पत्र, और माननीय गृह मंत्री को दिया था, माननीय प्रधानमंत्री को दिया था, और माननीय राष्ट्रपति महोदय को भिजवाया था। तो एक प्रक्रिया चल रही थी। आज से छः सात महीने पहले से ये सूचना आ रही थी कि आपके पत्र पर जांच हो रही है और एक रिपोर्ट तैयार की जा रही है। उसी में आज से बीस दिन पहले ये खबर आई कि आप आपके लिए ये जांच पत्र सही पाया गया है, आपके लिए एक सुरक्षा व्यवस्था प्रदान करने के लिए ऊपर से आदेश आया है माननीय मुख्यमंत्री की तरफ से। तो अब ये चीज़ें गृह मंत्रालय ने जो फैसला किया है वो एक प्रक्रिया है, किसको सुरक्षा देना है, किसको सुरक्षा हटाना है। उसी में माननीय ओम प्रकाश राजभर जी को वाई प्लस वाई श्रेणी की सुरक्षा प्रदान की गई है ये शासन द्वारा। तो मैं इसके लिए तो माननीय मुख्यमंत्री जी को धन्यवाद देना चाहता हूं कि आ, और माननीय अखिलेश यादव जी को भी धन्यवाद देना चाहता हूं कि इन सभी लोगों ने घटनाओं पर बहुत मुखरता से बोलने का प्रयास किया और सरकार से मांग भी किया था। और हमारे सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी कार्यकर्ताओं ने भी बहुत लंबे समय से जिलेवार धरना प्रदर्शन के माध्यम से, ज्ञापन के माध्यम से ये संदेश देते रहे सरकार को और राज्यपाल महोदय को कि माननीय ओम प्रकाश राजभर जी के साथ खतरा हो सकता है।
के दो साल में नौ एफ I R हुए हैं। जो मोबाइल पे धमकी मिली, रास्ते में रोक करके गाड़ी के साथ मारपीट हुई, इसके संबंध में शिकायत हम लोगों ने प्रधानमंत्री ऑफिस, गृह मंत्री, मुख्यमंत्री, रक्षा मंत्री सबको पत्र लिखते रहे। तो सुरक्षा की मांग की गई थी, तो उसमें आई बी और सी I D ने जांच की, तो जांच में सुरक्षा देने की बात तय हुई, तो उसी कड़ी में हमको सुरक्षा मिली है।
खबर फरीदाबाद से है, जहां ई डी के सोनिया गांधी से पूछताछ को लेकर कांग्रेसियों ने सेक्टर बारह लघु सचिवालय पर जमकर प्रदर्शन किया और इस मामले को लेकर जिला प्रशासन को ज्ञापन सौंपा। वहीं इस मामले पर कांग्रेस नेता का आरोप है कि बी जे पी सरकार ई डी समेत सभी संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग कर रही है।
आज हम लोग जो जिला कांग्रेस कमेटी के लोग फरीदाबाद के सचिवालय पर धरना प्रदर्शन पे इसलिए बैठे हैं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो अपने ई डी और इनकम टैक्स को, सी बी आई को, हमारे शीर्ष नेतृत्व को, चाहे राहुल गांधी जी हैं, सोनिया गांधी जी हैं, उनको आगे कर रखे और उनको हरासमेंट किया जा रहा है, उनको तंग किया जा रहा है। आज हम इसलिए बैठे हैं कि ये भाजपा सरकार ई डी और इनकम टैक्स का दुरुपयोग करना बंद करे।
नहीं चलेगी, बीजेपी
केंद्रीय एजेंसियों का जो दुरुपयोग किया जा रहा है, महंगाई है, भ्रष्टाचार, आप पेट्रोल डीजल गैस देख रहे हैं, खाने पीने की चीजें देख रहे हैं, अब जी एस टी दूध दही पे लगा दिया है, ऑक्सीजन और पानी पे लगाना बाकी है, ऑक्सीजन पे भी लगा देगा ये नरेंद्र मोदी।
आज हमारा जो धरना प्रदर्शन है, जो हमारे कांग्रेस के बड़े नेताओं को E D, income tax, C B I के थ्रू तंग किया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है, सोनिया गांधी जी को, कभी राहुल गांधी जी को, और ये विपक्ष को दबाने का काम करे, इसके खिलाफ हमारा ये प्रदर्शन है। एक महंगाई के खिलाफ है, ये महंगाई और भ्रष्टाचार को डाइवर्ट करने के लिए ये इस तरीके के प्रोपेगेंडे रच रहे हैं।
मोदी सरकार की दमनकारी नीति के खिलाफ बैठे हैं, सरकारी एजेंसीज का दुरुपयोग कर रहे हैं, हमारे नेताओं के खिलाफ प्रतिशोध की राजनीति कर रहे हैं। इस नीति के खिलाफ हम बैठे हैं कि ई डी और सी बी आई का दुरुपयोग बंद करो। हमारे नेता डरने वाले नहीं हैं। मोदी सरकार, आप शर्म करो, आप बेरोजगारी पर ध्यान दो, आप भ्रष्टाचार को खत्म करने पर ध्यान दो।
नेशनल हेराल्ड मामले में ई डी ने सोनिया गांधी से पूछताछ के मामले पर अयोध्या में कांग्रेसियों ने केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर प्रदर्शन किया। जिसके बाद डी एम कार्यालय पर जा रहे कांग्रेसियों को अयोध्या पुलिस ने प्रेस क्लब तिराहे पर रोका, जिसके बाद पुलिस और कांग्रेसियों में धक्का मुक्की भी हुई।
आप रोजगार चौपट कर रहे हो, महंगाई पे लगाम नहीं लगा पा रहे हो, रोक नहीं लगा पा रहे हो, नाजायज लोगों को परेशान कर रहे हो, दबा रहे हो। ये जब विपक्ष उसकी आवाज उठाता है उसको ई डी का डर दिखाते हो, तो हम लोग डरने वाले नहीं हैं। हमारी नेता के ऊपर कोई दाग नहीं। अपनी नेता के लिए साथ साथ इस जो लोकतंत्र का दमन किया जा रहा है, दबाया जा रहा है, खत्म किया जा रहा है, उसको लेकर क्या सड़कों पे उतरे हैं, विरोध मार्च कर रहे हैं और सरकार को चेताना चाहते हैं, विपक्ष को दबाना और डराना धमकाना बंद करो, काम करो, महंगाई पे रोक लगाओ, रोजगार दो, काम धंधे दो, इसलिए हम आगाह करते हैं।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के राजनीतिक सफर के बीस साल पूरे होने पर शाहजहांपुर के गांधी भवन में भारतीय जनता पार्टी ने प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन कार्यक्रम का आयोजन किया। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि राज्य मंत्री असीम अरुण शाहजहांपुर पहुंचे और उन्होंने मीडिया से बात करते हुए योगी मंत्रिमंडल में दिनेश खटीक द्वारा इस्तीफे दिए जाने के सवाल पर कहा कि योगी के मंत्रिमंडल में कोई भी मंत्री योगी से नाराज नहीं है और जो भी नाराजगी थी वो बातचीत से दूर कर ली गई है।
दो पल के लिए ठहर के पीछे देख रहे हैं कि क्या क्या सीखने वाली बातें थी, क्या क्या अनुकरणीय बातें हम लोगों के लिए हैं। इसमें बहुत अच्छी एक पुस्तक भी मोदी एट ट्वेंटी I है, उसके बारे में भी चर्चा कार्यक्रम में हो रही है। और हम सबका प्रयास है कि अपने शाहजहाँपुर में, अपने उत्तर प्रदेश में मोदी जी के विजन के अनुसार, योगी जी का जो एक्शन है उसके अनुसार हम लोग सुरक्षा मजबूत करें, विकास की राह में आगे बढ़ें और कुल मिलाकर के एक खुशहाल, उन्नत, सुरक्षित प्रदेश बनाएं।
खबर संभल से है, जहां कांग्रेस नेता ने सोनिया गांधी से ई डी के पूछताछ के विरोध में कांग्रेस कार्यकर्ताओं का विरोध किया और बीच सड़क पर प्रदर्शन कर कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने जमकर हंगामा किया, जिसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारी कांग्रेस कार्यकर्ताओं को हिरासत में लिया। खबर बुलंदशहर से है, जहां स्थित दिल्ली पब्लिक स्कूल की सी बी एस ई बारहवीं की छात्रा तान्या सिंह ने पाँच सौ में से पाँच सौ अंक प्राप्त कर परिवार का नाम रोशन किया है। बता दें, तान्या सिंह को इंग्लिश, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और म्यूजिक में शत प्रतिशत अंक मिले हैं। वहीं तान्या सिंह ने अपनी सफलता का श्रेय स्कूल के अध्यापक और अपने परिजनों को दिया है। खबर हरदोई से है, जहां ए आर टी ओ ने ओवरलोड डग्गामार वाहनों के खिलाफ चला चलाकर तीन डबल डेकर डग्गामार बसों को पकड़ा है, जिसमें से एक बस को सीज कर दिया गया है। बसों पर जुर्माना लगाया गया। इसके अलावा उन्होंने एक ट्रैक्टर, जे सी बी और एक टेम्पो का भी चालान किया। वहीं ए आर टी ओ दयाशंकर ने जानकारी देते हुए बताया कि मुख्यमंत्री के निर्देश पर अवैध डग्गामार वाहनों के खिलाफ अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत तीन डबल डेकर बसों का चेक किया गया और जिसमें से दो बसों का चालान काटा गया और एक बस को थाना हरियावाल में सीज कर दिया गया।
आज जो है प्रदेश सरकार और माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश कि प्रदेश में डग्गा मार वाहन, ओवरलोड वाहन अवैध वाहन का संचालन किसी भी दशा में नहीं होना चाहिए। इसके दृष्टिगत आज प्रवर्तन कार्य के दौरान तीन डबल डेकर पकड़ा गया, जिसमें थाना के अभाव में दो का हमने चालान कर दिया, बंद नहीं कर पाया, परंतु एक थाना हरियावा में ला करके मैं सीज किया हूँ।
हमीरपुर पुलिस ने आठ महीने पहले हुई हत्या में फरार चल रहे एक अभियुक्त को गिरफ्तार कर बड़ी सफलता हासिल की है। साथ ही अभियुक्त के कब्जे से अवैध तमंचा और कारतूस बरामद किया गया है। बीते वर्ष नवंबर में पकड़े गए अभियुक्त ने रिश्तेदारों के घर आए एक युवक की हत्या की थी। गिरफ्तार करने वाली टीम को पुलिस अधीक्षक ने पच्चीस हजार का इनाम देकर सम्मानित किया है। मामला हमीरपुर जिले के जलालपुर थाना क्षेत्र के बिलगांव का है।
तो ये वांछित अभियुक्त है, इनका नाम राजेंद्र राजपूत है और उम्र इसकी करीब जो है चौबीस वर्ष है और बिलगांव गांव पड़ता है थाना जलालपुर में। इसे इसमें गिरफ्तार किया गया और ये हत्या के जो है अभियोग में वांछित चल रहा है और इसकी गिरफ्तारी पर पच्चीस हज़ार रुपये का इनाम घोषित था। इसे पुरानी पुरानी मोड़ पर जो हमारे थाना जलालपुर हैं संजय सिंह, उनकी और उनकी टीम ने इसको जो है गिरफ्तार किया है।
उत्तर प्रदेश की योगी सरकार में मंत्रियों के बाद अब विधायकों के पत्र वायरल होने का सिलसिला शुरू हो चुका है। जहां अब हरदोई जनपद के सवायजपुर विधानसभा क्षेत्र के विधायक माधवेंद्र सिंह रानू ने जिलाधिकारी को पत्र लिखकर कार्रवाई करने की मांग की है, जिसमें विधायक ने हरपालपुर विकासखंड में तैनात कर्म कार्यक्रम अधिकारी मनरेगा अतुल राज पर भ्रष्टाचार किया जा रहा है, जिसकी कार्यशैली शासन की मंशा के विरुद्ध है। अतुल राय ने अकूत संपत्ति अर्जित की है और मनरेगा जैसी जन कल्याणकारी योजना भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गई है।
जहाँ तक जे ई आर ई एस के ऊपर इन ग्राम इन शिकायतों में जे ई आर ई एस के के संदिग्धता के संबंध में जो सवाल माननीय विधायक जी ने उठाए हैं, उसके क्रम में जब जांच अधिकारियों से पता किया तो उनके द्वारा ये बताया गया कि जांच उनके द्वारा की गई थी, परंतु क्योंकि ये काफ़ी समय से कार्यरत है हरपालपुर में, तो कार्यों के सत्यापन हेतु कि कार्य कहाँ किए गए हैं उनके चिन्हांकन हेतु इनका सहयोग लिया गया था। जो माननीय विधायक जी ने जे ई आर ई एस पे आरोप लगाए हैं उसके लिए हमने P D D R D A को जांच अधिकारी नामित कर दिया है।
प्राइमरी स्कूल में तैनात मुस्लिम शिक्षिका को खंड शिक्षा अधिकारी को तिलक करना भारी पड़ गया। मुस्लिम महिला का तिलक लगाना कुछ कट्टरपंथियों को रास नहीं आया। वहीं उर्दू टीचर ने शिक्षिका के लिए सोशल मीडिया ग्रुप पर अपशब्द लिख दिए। इस पर पीड़ित महिला ने बी एस ए से इसकी शिकायत की है, जिसके बाद बी एस ए ने जांच के आदेश दिए हैं। वहीं मुस्लिम महिला शिक्षिका पर तिलक को लेकर टिप्पणी करने वाले कट्टरपंथी उर्दू शिक्षक मोहम्मद अहमद को निलंबित किया गया है।
एक टिप्पणी का तो मैं व्याख्यान नहीं करूंगा, लेकिन उन्होंने एक जो है धार्मिक भावना को आहत करने के लिए जो एक मंदिर में नहीं करनी चाहिए थी, वो टिप्पणी उन्होंने सोशल मीडिया पे की है और उसकी तमाम जांच करने के बाद इनको तुरंत सुनवाई का मौका देते हुए इनके खिलाफ कार्रवाई की गई है।
अलीगढ़ जिले की कोतवाली अतरौली क्षेत्र के गांव बड़े महादेव में ग्रामीणों के बीच उस वक्त भगदड़ और अफरा तफरी का माहौल पैदा हो गया जब गांव के ही दो पक्षों में पुरानी रंजिश के चलते गाली गलौज और कहासुनी हो गई। कहासुनी के बढ़ते दोनों पक्षों में जमकर लाठी डंडे और धारदार हथियार चलने शुरू हो गए। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने घायल को आनन फानन में सी एच सी में भर्ती कराया।
दिनांक इक्कीस जुलाई को सूचना प्राप्त हुई थी कि अतरौली थाना क्षेत्र के मोहल्ला मोखरियान के अंतर्गत एक ही परिवार के दो पक्षों के बीच में मारपीट हुई है। कूड़ा डालने के विवाद के ऊपर मारपीट हुई थी। दोनों पक्षों को काफ़ी चोटें आई हैं और हॉस्पिटल में एडमिट हुए हैं।
सर, एक ही परिवार के?
एक ही परिवार के थे, आपस के ही रिश्तेदार थे।
जनपद रामपुर की ग्राम पंचायत अनुवा में चार हिंदू परिवार को आतंकवादी संगठन से जान से मारने की धमकी मिली है और घर के बाहर चार लिफाफे मिले जिसमें अलग अलग लोगों के नाम लिखे थे। बता दें, धमकी मिलने के बाद परिवार में खौफ बना है। वहीं मौके पर पहुंचे पुलिस प्रशासन और आला अधिकारियों ने सुरक्षा के चलते पुलिस प्रशासन तैनात कर दी है और मामले की जांच में जुट गई है।
सुबह कुलदीप को, जो अनुवा के रहने वाले हैं, थाना शाहबाद के, सात बजे अपने घर के बाहर चार लिफाफे मिले जो चार अलग अलग लोगों के नाम से लिखे गए थे, लेकिन लैंग्वेज सेम ही थी और एक ही आदमी द्वारा लिखा हुआ सब लग रहा था। एक ही लैंग्वेज थी और एक ही मजमून था पत्रों का। और जो लिखने वाला ये अपने आप को किसी आतंकवादी संगठन का सदस्य बता रहा था। इस लेटर के ऊपर I S I S लिखा हुआ था और ये जान से मारने की धमकी दे रहा था। आई बी को हम लोगों ने इन्फॉर्म कर दिया था, आई बी और स्पेशल ब्रांच एल आई बी, और इसकी तस्दीक की जा रही, जांच की जा रही कि पत्र कहाँ से आया है।
खबर महाराजगंज से है, जहां जिले में बृजमनगंज ब्लॉक के मिसरौलिया पी एच सी में स्वच्छता को प्रेरित करने वाले सबसे अहम महकमा स्वास्थ्य विभाग खुद अपने परिसर को गंदगी से पाटे है और अस्पताल परिसर में पेयजल के लिए परिसर में लगी टोटी और हैंडपंप भी खराब पड़े हैं, जिससे और तीमारदारों को मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है।
खबर देवरिया से है, जहां संगठन भवन में राज्य विद्युत परिषद जूनियर इंजीनियरिंग संगठन की आकस्मिक बैठक की गई। इस बैठक में जनपद देवरिया के संगठन की नई कल्याणकारी का कार्यकारिणी का चयन किया गया और साथ ही संगठन और संवर्ग के विभिन्न मांगों को लेकर केंद्रीय नेतृत्व के आह्वान पर आगामी दो सितंबर दो हज़ार बाईस से आवेदन चलाना है। इस पर सभी सदस्यों ने अपना एकजुट होकर समर्थन दिया और सभी सदस्यों से संकल्प पत्र भी लिया।
देखिए, आज जनपद के कार्यकारिणी का चुनाव हुआ है। जो जनपद में आठ पदाधिकारी होते हैं और मंडल में जो दस पदाधिकारियों का सर्वसम्मति से चयन हुआ है। पदाधिकारी आज से नई कार्यकारिणी हुई है। जनपद में जो भी कार्यक्रम होंगे उनके नेतृत्व में होगा और वो काम करेंगे।
ये बैठक में मुख्य रूप से आगामी संघर्ष कार्यक्रम के दृष्टिगत इस बैठक को रखा गया था। इसमें जो है जनपद कार्यकारिणी के अभी तक क्या था कि जो पूरी का, पुरानी कार्यकारिणी थी उसे कई सारे मेंबर ट्रांसफर पॉलिसी पे ट्रांसफर किए जा चुके थे और इस कार्यकारिणी में आज ये जनपद की कार्यकारिणी का पुनर्गठन किया गया है।
जो बारिश का मौसम चल रहा है, आए दिन तूफान से पोल टूट रहे हैं, वो हमें उपलब्ध नहीं हो रहे हैं। तो संसाधनों की कमी को लेके ये आंदोलन हम करेंगे। विभाग हमसे बेहतर सुविधा ले, हमसे बेहतर काम ले, लेकिन हमें संसाधन उपलब्ध कराए। और
अगर संसाधन उपलब्ध नहीं कराती है सरकार तो आप क्या करेंगे?
यदि संसाधन नहीं उपलब्ध कराती है तो दो तारीख से हम लोग एक घंटे दो घंटे की विरोध सभा करेंगे।
मैनपुरी जनपद के करहल थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम नाकाऊ में आंगनबाड़ी में पढ़ने गए छात्र की करंट लगने से मौत हो गई। वहीं इस मामले की जानकारी होते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने तहसीलदार और एस डी ओ ने बच्चों के परिवार को मुआवजा देने का आश्वासन दिया।
मेरा बच्चा घर से पढ़ने के लिए आया, आके उसने अपना बस्ता रख दिया और ये जिस आंगनबाड़ी स्कूल में पढ़ता है वो स्कूल खुला नहीं हुआ था, साढ़े आठ बजे का टाइम था। फिर वो पेशाब वेशाब के लिए इधर गया, उसका करंट लग गया। जब टीचर ही नहीं स्कूल खेल मतलब स्कूल खोल रहे तो बच्चे तो कहीं ना कहीं घूमेंगे और लेटरों की व्यवस्था है, शौचालय उनमें ताले लटके हुए।
सुबह स्कूल आया था वो। ये जो पोल लगा है स्कूल के पास, इसमें एक अर्थिंग पॉइंट लगा है। अर्थिंग पॉइंट में किसी कारणवश करंट आ गया, तो बच्चा खेलता हुआ उसके पास चला गया तो उसको करंट लग गया। करंट लगने से उसकी।
खबर मैनपुरी से है, जहां घिरोर थाना क्षेत्र के बादशाहपुर निवासी अमीर सिंह के अज्ञात द्वारा चाकू से गोदकर हत्या कर दी गई। परिजनों के मुताबिक अमीर बैंक से दो लाख रुपए निकाल कर आ रहा था। परिजनों की तलाश के बाद व्यक्ति का शव दन्नाहार क्षेत्र के नहर के किनारे उसकी वैगनार गाड़ी के पास लहूलुहान हालत में मिला। घटना के संबंध में मैनपुरी पुलिस अधीक्षक ने पूरी जानकारी दी है।
घिरोर थाना अंतर्गत नगला मनी के निवासी बत्तीस वर्षीय अमीर सिंह कल एस बी आई से दो लाख रुपया निकालने के बाद से उनका फोन स्विच ऑफ था और घर से गायब थे। इस संबंध में परिजनों द्वारा उनकी तलाश की जा रही थी। रात में साढ़े दस बजे दन्नाहार थाना क्षेत्र में नहर के किनारे उनकी वैगनार गाड़ी और बगल में उनकी डेड बॉडी मिली। उनके साले द्वारा इस संबंध में बताया गया कि इनका पारिवारिक विवाद चल रहा था, जमीन का विवाद भाई और पिता से चल रहा था, जिसको लेकर के हत्या की गई। पर उनकी पत्नी द्वारा जो तहरीर दी गई उसमें अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ तहरीर दिया है। इस संबंध में अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है। पोस्टमार्टम की कार्रवाई हो रही है और शीघ्र ही घटना का अनावरण कर दोषी के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
शारदा नदी का जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर पहुंच गया है, जिससे शारदा के तलहटी में बसे गांव के लोग भयभीत हैं। शारदा नदी में बाढ़ की संभावना जताई जा रही है। बता दें, पहाड़ों पर हो रही मूसलाधार बारिश से नेपाल की नदियां उफान पर है। इससे पीलीभीत के ट्रांस शारदा क्षेत्र की बाईस ग्राम सभाओं सहित कई गांवों पर बाढ़ के काले बादल मंडराने लगे हैं। गाजियाबाद के इंदिरापुरम थाना क्षेत्र के वसुंधरा इलाके में पति ने अपनी पत्नी को चाकू से वार कर मौत के घाट उतार दिया। दूसरी मंजिल से नीचे कूद गया, जिससे उससे भी गंभीर चोटें आई हैं और उसके पैरों में फ्रैक्चर हुआ है और उसके पास के एक निजी अस्पताल में एडमिट करवाया गया है, जहां उसका इलाज चल रहा है। वहीं घटना की सूचना पर थाना पुलिस मौके पर पहुंची और पूरे मामले की जांच में जुट गई है। बता दें कि पति को अपनी पत्नी का किसी अन्य युवक से प्रेम संबंध होने का शक था।
वो जो है आ, कल जो है इसने उस लड़के के साथ मतलब गाड़ी में देख लिया। तो फिर जो है ये जो इसने गाड़ी में पत्थर वत्थर भी मारा उसके, उस उसके बाद जो है फिर जो है ये इसने उसको एक दो हाथ मारे वहाँ पे बहू को भी। फिर थोड़ी देर बाद देखा मैंने बहुत ध्यान रखते हुए भी एक घंटा सोया वो मेरे पास ही यहाँ पे। उसके बाद एकदम हल्ला मचा, हाँ हाँ हाँ, बच्चे का भी और इनका भी हल्ला। फिर मैं एकदम भागा, फिर वो खड़े खड़े चाकू मार रहा था जब खड़ी थी वो, और फिर मुझे मैंने पीछे से ना ऐसे करके यूँ करके उसके हाथ कर लिए, मैं कहा नहीं मारेगा नहीं मारेगा नहीं मारेगा, मगर वो बस यूँ करके फिर चाकू उसका नहीं लग पा रहा था जब मैंने यूँ कर रखा था। तो बेटे ने बहू को मारा, उसका कुछ उसको शक था बेटे को कि भाई किसी से संबंध इसका हो बहू का। वो कल फिर जो है उसने उस उसके साथ देख लिया उसको गाड़ी में, तो फिर वो ज़्यादा टेंशन में था, इसलिए जो है सवेरे वो दोनों के दोनों छुट्टी पे थे और दिन में जो है मैं उसको कन, कन, देख रहा था कि भाई टेंशन में है, कुछ गड़बड़ ना कर दे, इसलिए मैं कहीं गया नहीं, उसी के पास पास ही था कि भाई कुछ गलत ना कर ले, ये ना कर ले गलत। मगर वो जो है जब दिन में हल्ला मचा तो वो देखा
सर, पहले आपस में कोई झगड़ा हुआ करता था?
तो थोड़ा टेंशन रहती थी इनकी लंबी।
आज दोपहर में आ, सूचना मिली कि सेक्टर पंद्रह वसुंधरा में आ, एक आ, घर है, उसमें एक महिला घायल अवस्था में पड़ी है। इस सूचना पर पुलिस गई तो ज्ञात हुआ कि एक विकास मीणा नाम का व्यक्ति है, जिसके द्वारा उसकी पत्नी कामया मीणा पे चाकू से वार किया गया और फिर स्वयं भी छत के अपने घर की छत के ऊपर से कूद गया। इसमें विकास मीणा को और कामया मीणा को हॉस्पिटल भिजवाया गया। कामया मीणा को डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया और विकास मीणा का हॉस्पिटलाइज किया गया, इलाज चल रहा है। सुसंगत धाराओं में परिजनों के तहरीर पर अभियोग पंजीकृत कर आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है।
इंसानों के साथ साथ वन्य जीव भी अब बारिश का मजा ले रहे हैं। बारिश का मजा लेते टाइगर का वीडियो वायरल हो रहा है। ये viral video Dudhwa tiger reserve का बताया जा रहा है। तस्वीरों में बहते हुए बाघ को घाघरा नदी में देखा जा सकता है। लखीमपुर खीरी की घाघरा नदी में बाघ को देख ग्रामीणों ने वन विभाग को इसकी सूचना दी। घाघरा नदी में लगातार जल का स्तर बढ़ता जा रहा है, जिसके चलते तराई क्षेत्रों में दहशत का माहौल बन गया है। घाघरा नदी खतरे के लाल निशान को छूने को बेताब है। बता दें कि एल्गिन बैराज पर खतरे के निशान से मात्र तीन सेंटीमीटर नीचे घाघरा नदी है। तस्वीरों में देखा जा सकता है किस तरह से घाघरा नदी का जल स्तर बढ़ गया है। लगातार हो रही मूसलाधार बारिश की वजह से और पहाड़ों पर हो रही बारिश की वजह से घाघरा नदी का जल स्तर बढ़ गया है, जिससे अब कई गांवों पर बाढ़ का खतरा भी मंडराने लगा है। लंबे इंतजार के बाद सी बी एस ई बोर्ड का दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट आज घोषित कर दिया गया। इसके बाद छात्रों में खुशी की लहर देखने को मिली। वहीं गाजियाबाद की वसुंधरा स्थित जयपुरिया स्कूल की बारहवीं की छात्रा रीति वर्मा ने निन्यानवे दशमलव छह प्रतिशत अंक प्राप्त किए हैं और पाँच सौ अंकों में से चार सौ अंठानवे मार्क्स इस छात्रा ने सी बी एस ई की बारहवीं की परीक्षा में प्राप्त किए। सिद्धार्थ नगर में हाई स्कूल सिद्धार्थनगर में हाई स्कूल में केंद्रीय विद्यालय टॉपर पंकज मधेसिया है। वहीं पंकज मधेसिया को अट्ठासी दशमलव आठ प्रतिशत अंक मिले हैं। बता दें कि पंकज बहुत ही गरीब परिवार से हैं। शाहजहांपुर में अंशुल अग्रवाल और सात्विका बहल ने अंठानवे दशमलव दो प्रतिशत अंक के साथ जिले में दूसरा स्थान हासिल किया है और विद्यालय में प्रथम स्थान प्राप्त करके विद्यालय को गौरवान्वित किया है। वहीं बिजनौर में जिले की L R S academy school की छात्रा धृताची ने जिले में टॉप करते हुए निन्यानवे दशमलव चार शून्य percentage marks C B S E board में हासिल किए हैं। छात्रा के टॉप करने पर स्कूल शिक्षा सहित परिजनों ने छात्रा को बधाई दी है। वहीं फर्रुखाबाद में ऋषि कटियार ने संतानवे दशमलव चार प्रतिशत अंकों के साथ जिले में टॉप किया है। तस्वीरों में देख सकते हैं आप, सभी टॉपर्स की तस्वीरें आपकी स्क्रीन पर हैं।
मेरा नाम कृताची गुप्ता है। मैं बढ़ापुर से आती हूँ, यहाँ से अठारह किलोमीटर दूर गांव से, और डेली अप डाउन करना पड़ता है पढ़ाई के लिए। और मैंने ये सहायता, ये सफलता अपने टीचर्स, अपने पेरेंट्स और अपने स्कूल की मदद से प्राप्त की है। इसके लिए दिन रात पढ़ना पड़ता है, बहुत मेहनत करी तब जाकर इतने अच्छे मार्क्स मैं हासिल कर पाई हूँ।
अच्छा, अब क्या करना चाहती हो?
अब मैं आगे जाके सिविल सर्विस की तैयारी करना चाहती हूँ, जिसके लिए मैं पहले बी एस सी क्लियर करूँगी।
सक्सेस का पूरा श्रेय मेरे पेरेंट्स और मेरे गुरुजनों को जाता है। इसके लिए मैंने सुबह शाम कड़ी मेहनत की। सात घंटे आठ घंटे मैं पढ़ता था रोज़। सुबह चार बजे पाँच बजे उठ के आठ बजे तक पढ़ता था। शाम को फिर सात से नौ साढ़े नौ दस बजे तक पढ़ता था। और टीचरों के द्वारा हमेशा मुझे मोटिवेशन मिलता रहा।
कितना खुशी है इससे, कितना खुश हो कि टॉप की हो?
मुझे बहुत खुशी है।
आज सी बी एस ई ने कक्षा दसवीं का परीक्षा परिणाम घोषित किया है। हमारे विद्यालय के सैंतालीस बच्चे जिसमें पार्टिसिपेट किए और पंकज मद्धेशिया पंकज मद्धेशिया जो प्रथम स्थान प्राप्त किया, अट्ठासी दशमलव आठ परसेंट अंक प्राप्त करके वो विद्यालय में पहला स्थान प्राप्त किया है। चार सौ चौवालीस नंबर उसके आए हैं, जो कि एक बहुत ही मध्यम परिवार से कहिए या गरीब परिवार से है। वो परिवार की भी आर्थिक स्थिति उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन बच्चे की मेहनत और परिवार का जो सपोर्ट है उसके चलते वो इस स्थान को प्राप्त किया। समय समय पे हमारे शिक्षक उसका मार्गदर्शन करते रहे।
मेरा बेटा टॉप किया है, हमको आज अपार खुशी है। मुझे एक बात की कमी खल रही है कि हम आर्थिक रूप से बहुत कमज़ोर हैं। हमें मदद मिलेगा तो हम अपने बच्चे को और आगे तक पढ़ाएंगे।
मैंने गरीब परिवार से आप
मैं बहुत ही अत्यंत गरीब परिवार से हूँ, मेरे पास घर के सिवा कुछ नहीं है। एक
मैंने आपका बेटा क्या पढ़ाएंगे आप मेहनत करके इसको?
जी बिल्कुल पढ़ाएंगे हम, नॉन मैट्रिक है, लेकिन मैं चाहता हूँ हमारा बेटा बहुत आगे जाए पढ़ के।
पढ़ाई करने के लिए तो स्टार्टिंग से ही आपको सोच के चलना पड़ता है कि आपका ट्वेल्थ है तो आपको थोड़ा बहुत तो सीरियस रहना ही पड़ता है। प्लस आपको रेगुलर स्टडी है आपकी और आपको फोकस्ड रहना है और कंसंट्रेशन के साथ पढ़ना है। मिनिमम चार से पाँच घंटे अगर आप दे सकते हैं तो बढ़िया, वरना आपको सिलेबस अपना टाइम टू टाइम कंप्लीट रखना है। और एक चीज़, एक सेल्फ एवेल्यूएशन होना चाहिए कि आपको पता है कि आप किस जगह पे हैं, आप कितना अच्छा कर पा रहे हैं, बस।
कोविड के टाइम पे ज़्यादातर पढ़ाई जो हो पाई वो ऑनलाइन शिफ्ट हो गई, तो इस टाइम पे ज़्यादातर यूट्यूब से कोर्सेज, ऑनलाइन क्लासेस, यही सब हो पाया है, ऑफलाइन तो बहुत कम।
जितने भी प्रिंसिपल सर बैठे हुए हैं, जिन भी टीचर्स ने मुझे पढ़ाया, सपोर्ट किया, और मेरे माँ बाप जिन्होंने हर कंडीशन में मेरा साथ दिया, मुझे सपोर्ट किया, मुझे मोटिवेट किया। अगर मेरे मार्क्स कम भी आए किसी टेस्ट में तो उन्होंने ये नहीं कहा कि अरे ये क्या, तुम तो कुछ कर ही नहीं रहे। उन्होंने मुझे मोटिवेट किया कि नहीं, फाइनल में अच्छा करना। तो वही हुआ, मैंने उनकी उनका कहा माना, अपने सारे टीचर्स का कहा माना और एंड में अपने सारे दो, दोस्तों का जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया, मेरी हेल्प की एग्ज़ाम के टाइम में, सारा सब कुछ मुझे कॉपी वगैरह, नोट्स वगैरह जो भी चाहिए हुए किसी टाइम पे वो मुझे प्रोवाइड किए, उसके लिए मैं उन्हें धन्यवाद कहना चाहूँगा।
प्राइम उत्तर प्रदेश में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।